Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज की वीडियो में मैं आप लोगों साथ शेयर करने वाली हूँ How to cut your front bands at home with your scissors. तो guys, बहुत ही easy way में मैं आप लोगों को explain करने वाली हूँ कि आपके जो front की जो bands होती है, जो locks cut, जिसको भी बोलते हैं, okay, तो इसको आप घर पे कैसे काट सकते हो, तो let's get started. So, first, आपको अच्छे तरह से front के hairs को कॉम कर लेना है, इसके बाद आपको आगे के बाल को triangle shape में लाना है, और बालो को कान के आगे से लेना है, कान के पीछे से नहीं, और जहां आपके eyebrows खतम होते हैं, वहाँ से बाल को निकाल लेना है, इसके बाद flicks के बालो को अच्छे तरह से कॉम कर लेना है, फिर आपको यह देखना है कि, जो बाल आपको लंबा दिख रहा है, उसको आपको cut कर लेना है, कट करने के बाद आपको फिर से इसको अच्छी तरह से कुम कर लेना है, गाइस कुम करने के बाद आपको देखना है कि आपको कहां तक वो फ्लीक्स चाहिए, अपने फेस के लंद के हिसाब से और उसके बाद आपको इस तरह से अपने है इसको पकड़ना है और कट कर लेना है एक बार जब बाल कट हो जाए तो उसको नीचे के तरफ से स्ट्रेट कट कर लेना है जैसे मैं विडियो में दिखा रही हूँ एक तम इसी तरह आपको नीचे के तरफ से इसको कट कर लेना है इससे आपके फ्लीक्स बहुत जादा अच्छा दिखेगा और अब आप देख सकते हो फाइनल लुक कि यह फ्लीक्स कैसे टर्न आउट हुए गाइस इसको डेफिनेटल ट्राइ करना आप लोग भी I hope आप लोगों को मेरा ये विडियो पसंद आएगा तो प्लीज में चानल सब्सक्राइब कर देना लाइक कर देना और फ्रेंड्स और फैमली के साथ भी जरूर शेयर करना So, बाबाई and see in my next video